इस जीवन का हर एक क्षण, हर एक क्रियाकलाप, हर एक गतिविधि, हर एक व्यक्ति और हर एक जीव हमारे लिए एक नए अनुभव का स्रोत लेकर आते हैं। सभी के अपने अपने रूप हैं, सभी में अलग अलग बदलाव हैं, सभी में ही अलग अलग परिवर्तनों के साथ साथ उतार चढ़ाव हैं और सभी के अनुरूप यह जीवन अनेकों उतार चढ़ावों से, अनेकों जटिलताओं और बाधाओं से, अनेकों सफलताओं और असफलताओं से, अनेकों नकारात्मकताओं और सकारात्मकताओं से भरा हुआ है। यदि हम अपने जीवन के हर एक क्षण को, हर एक क्षण के हिसाब से संभालना चाहें, संजोना चाहें और अनुभव प्राप्त करना चाहें, तो यह जीवन, यह संसार, यह विश्व, यह सृष्टि सब हमें वे वे अनुभव प्रदान कर सकते हैं जिनके बारे में हम कल्पना भी नहीं कर सकते। परंतु उसके लिए हमें खुद को सजग करके रहना होगा, खुद को सजग करके, खुद को तैयार करके रहना होगा। हर क्षण सतर्कता के साथ अपने जीवन की प्रत्येक गतिविधि को, अपने जीवन की हर घटना को, अपने जीवन की हर एक गतिविधि को, अपने द्वारा किए जा रहे हर एक क्रियाकलाप को जांचें, खुद ही हम उन्हें परखें और यह विचार करें कि हमने क्या किया है, क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए था, किन लोगों से हमें संपर्क रखना था, किन लोगों से हमें संपर्क नहीं रखना था, और या फिर किन लोगों से हम संपर्क रख रहे हैं।
हमारी सोच, हमारी विचारधारा कैसी है? क्या हम वास्तविक रूप में सकारात्मकताओं के साथ अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं? क्या वास्तविक रूप में हम सदराहों की ओर आगे बढ़ रहे हैं? क्या वास्तविक रूप में हम सत्कर्मों की ओर आगे बढ़ रहे हैं? क्या वास्तविक रूप में हम सत्य को, न्याय को, धर्म, ईमानदारी, मानवता, शांति, अहिंसा, सरलता, सादगी, निर्मलता, निश्चलता आदि जैसे महान गुणों को अपने अंदर संजो कर संभाल कर रख पा रहे हैं? क्या हम उनके अनुरूप अपने जीवन को ढाल कर आगे बढ़ पा रहे हैं? बड़े ही निर्णायक रूप से इस बारे में विचार करना होगा। यदि हम इन सभी पक्षों में अपना पक्ष मजबूत पाते हैं तो हमें उन्हें बनाए रखना होगा, हमें उन्हें और ज़्यादा मजबूत करना होगा और सुदृढ़ता से उन क्षेत्रों की ओर आगे बढ़ना होगा। परंतु यदि लेश मात्र भी हमारे क्रियाकलापों, हमारी गतिविधियों, हमारे कर्मों में, हमारे संपर्कों में, हमारी गतिविधियों में नकारात्मकताओं का लेश मात्र भी अंश दिख जाए तो हम खुद को संभालने और समन्वित करने की कोशिश करें। हर क्षण अपने आप को जांच कर, परख कर सही को अपने शरीर में, अपने जीवन में ढालें और गलत से दूर हों। चुन चुन कर अपनी अवगुणों की श्रृंखलाओं को निकालकर अपने जीवन से बाहर फेंकें और चुन चुन कर सकारात्मकताओं को, गुणों को अपने जीवन में समाहित करें, उन्हीं के अनुरूप अपने जीवन को चलाएं। यदि हम ऐसा कर पाते हैं तो हम पाएंगे कि हमारा जीवन एक अद्भुत और सुंदर सुखद रूप ले सकता है। एक ऐसा रूप जो खुद अपने आप आनंदित हो सकता है और अन्य लोगों को भी आनंदित कर सकता है। यदि मानव जीवन में इस प्रकार की रूपरेखाएं तैयार हो सकें, ऐसी स्थितियां, ऐसी सकारात्मक परिस्थितियां तैयार हो सकें, तो हमारा जीवन सफल और सार्थक हो सकता है।